हेलो स्टूडेंट, आज हम अपना जो रीजनलिज्म का टॉपिक चल रहा था उसे आगे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको <clears throat> रीजनलिज्म के बारे में बताया था, what is regionalism, यानी कि क्षेत्रवाद क्या होता है, इसके बारे में हम बात कर रहे थे। और क्षेत्रवाद की समस्या किस तरह से हमारे देश में हमारे लिए घातक सिद्ध यानी कि ख़तरनाक या नकारात्मक परिस्थितियाँ वो हमारे लिए पैदा करती है, उसी टॉपिक को हम अपना आगे कंटिन्यू करेंगे। तो जैसा मैंने आपको बताया था, क्षेत्रवाद एक ऐसी स्थिति होती है जब एक ही देश में अलग-अलग क्षेत्रों में रह रहे लोगों के बीच में एक आइसोलेशन, अलगाववाद की भावना पैदा हो जाती है, यानी कि वो अपने आप को एक दूसरे से अलग समझने लगते हैं और वहाँ पे तेरा और मेरा यानी कि ईगोइस्टिक जो है वो जन्म ले लेता है। और उसकी वजह से जो हमारी नेशनल इंटीग्रेशन है, हमारा राष्ट्रीय एकीकरण है, उसमें ये एज अ बैरियर वर्क करता है। और रीजनलिज्म के बारे में जैसा मैंने आपको बताया था, this is a big problem in our country in national integration. हमारे देश में राष्ट्रीय एकीकरण में रीजनलिज्म बहुत बड़ी बाधा के रूप में हमारे सामने आई है। तो जैसे हम रीजनलिज्म के बारे में बात कर रहे थे कि क्षेत्रवाद की भावना की वजह से देश का विभाजन जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के रूप में हुआ था, यानी कि हमारे देश का जो पार्टीशन हुआ था, हमारे देश में से एक हिस्सा अलग कर दिया गया था, रीजन के सॉरी रिलीजन के नाम पर इस देश को पार्टीशन में डिवाइड कर दिया गया था, इस देश का बंटवारा हुआ था कि दो धर्मों के, दो अलग-अलग संस्कृतियों के लोग एक साथ नहीं रह सकते, इसलिए इस्लाम धर्म के आधार पर जो है पाकिस्तान का निर्माण किया गया था। और ये जो फीलिंग आई थी, मतलब ये जो कि एक हम अलग देश में रहेंगे, एक अलग हिस्सा हमें चाहिए देश के नागरिकों में, ये भी कहीं ना कहीं क्षेत्रवाद की वजह से ही आई थी। तो देश का विभाजन हिंदुस्तान और पाकिस्तान के रूप में हमें देखने को मिला और आज़ादी के बाद से लेके आज तक भी हमारे सामने टाइम टू टाइम हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में से अलग अलग समुदाय के लोगों के द्वारा इस तरह की आवाज़ उठती है कि वो मतलब पृथक्करण यानी कि सेपरेशन चाहिए हमें अपने कल्चर के बेस पर, अपने रिलीजन के बेस पर। And this is also a result causes of regionalism. ये जो परिणाम है ये भी कहीं ना कहीं क्षेत्रवाद का एक दुष्परिणाम ही है, जो इस तरह की डिमांड्स हमें अपने अपने देश में देखने को मिलती है। तो जो मतलब हम कहेंगे कि क्षेत्रवाद की भावना ने पहले हमारे राष्ट्र की जो भावात्मक और राजनीतिक एकता है, जो इमोशनल्स और जो यहाँ की पॉलिटिक्स यूनिटी है, इसकी छवि उसने धूमिल की और समय समय पर देश को बहुत सारे तनाव और संघर्षों का सामना क्षेत्रवाद की वजह से करने को मिला। एक क्षेत्र के लोग जब दूसरे क्षेत्र के लोगों के साथ उसी प्रकार का व्यवहार करते हैं, यानी कि एक वन रीजन के जो पीपल हैं एक ही देश में, एक अलग रीजन के जो सिटीजन्स हैं वो अलग अपने ही देश के दूसरे रीजन के पीपल के साथ इस तरह का बिहेव करते हैं, इस तरह का उसके साथ वो व्यवहार करते हैं कि जैसा एक देश के लोग दूसरे देश के साथ करते हैं, यानी कि एक दुश्मन राष्ट्र का दूसरे दुश्मन राष्ट्र के प्रति लोगों का जो व्यवहार होता है, जैसे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के सिटीजन्स के बीच में देखने को मिलता है, वो सेम फीलिंग कभी कभी हमें अपने देश में रीजनलिज्म की वजह से भी देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से हम जान सकते हैं कि हमारे सामने कितनी बड़ी प्रॉब्लम के रूप में है। और रीजनलिज्म के बारे जब डेफिनेशंस की हम इसके बारे में बात करें तो ये बहुत सारे स्कॉलर्स ने इसके अपने अपने वर्ड्स में जो है डिफाइन इसको किया है। यहाँ पे हम सबसे पहले बात करते हैं अकॉर्डिंग टू हैंडविंग विंटर्स के शब्दों में। उन्होंने कहा है regionalism is concerned with a particular perception of the particular affection and biased perception of individuals. उन्होंने कहा है कि क्षेत्रवाद एक क्षेत्र विशेष के, यानी कि जो रीजनलिज्म है वो किसी एक विशेष रीजन के व्यक्तियों के बीच में, जो व्यक्तियों के अनुसार जो एक वहाँ पे पक्षपातपूर्ण और अनुराग पूर्ण जो धारणाएँ हैं, जो उनकी बिलीव्स हैं, उसी से संबंधित जो उनकी आप कहेंगे कि जो उनकी मेंटलिटी है, उसे ही रीजनलिज्म कहा जाता है। A similar culture is found in the area of it has a culture history, the language of its inhabitants is similar in spirit, thought and behaviour. तो इसमें इन्होंने कहा है कि जब हम क्षेत्रवाद के बारे में बात करते हैं तो कि एक सिमिलर कल्चर, एक समान संस्कृति में क्षेत्र के आधार पर जब हमें उनकी सांस्कृतिक हिस्ट्री, सांस्कृतिक इतिहास को हम जब देखते हैं और लैंग्वेज ऑफ इट्स या उनकी भाषा भी एक समान होती है, थॉट, उनके विचार, उनके व्यवहार भी एक समान होते हैं, लेकिन उसके बाद भी उनमें रीजनलिज्म, क्षेत्र के आधार पर जो बंटवारा, जो आइसोलेशन फीलिंग देखने को मिलती है, वही क्षेत्रवाद कहलाता है। Narrow meaning and regionalism means that the residents of the area consider themselves as best from the people of the other region and give top priority to their economic, political, social and cultural interest. Have to understand your language better than other language. तो इसमें उन्होंने कहा है कि अगर हम वर्तमान में क्षेत्रवाद का जो रीजनलिज्म का है वैज्ञानिक अर्थ के स्थान पर संकुचित अर्थ में अगर हम उसका प्रयोग करते हो, हम इसे कह सकते हैं कि ये हमारे सामने इस तरह की समस्या के रूप में है कि जब जो रीजनलिज्म है वो रेजिडेंट होता है कि एक स्थान पर रह रहे लोगों के द्वारा बेस्ट फ्रॉम the, वो अपने आप को दूसरे क्षेत्र के लोगों से अच्छा समझते हैं, अपने आप को दूसरे बेस्ट समझते हैं और टॉप प्रायोरिटी वो अपने मतलब एक जो प्रायोरिटी है वो चाहे रीजनलिज्म इकोनॉमिक बेस पे हो, पॉलिटिकल बेस पे हो, सोशल बेस पे हो या कल्चर इंटरेस्ट के बेस पे हो, तो वो अपने ही रीजन के पीपल्स को देते हैं। ठीक है, have to understand your language. और यहाँ हम अपनी भाषा को अन्य भाषाओं की तुलना में जब हम अच्छा समझते हैं कि हमारी जो है कि तमिल लोगों को लगे कि Tamil is the best language या Kashmiri is the best language, Kannada is best language, Hindi is best language, other languages are poor, तो ये भी कहीं ना कहीं क्षेत्रवाद की भावना का ही परिणाम होता है। In other words, regionalism is a party partial feeling of favouring the region as a whole compare to the nation as a whole and giving priority to it in all areas. तो इसके बारे में अगर हम कहें कि क्षेत्रवाद जो होता है अन्य क्षेत्रों और संपूर्ण राष्ट्र की तुलना में अपने ही क्षेत्र को जब हम श्रेष्ठ मानते हैं, यानी कि हम राष्ट्र को, अपने नेशन को प्रायोरिटी नहीं दे रहे हैं, हम अपने रीजन को प्रायोरिटी दे रहे हैं, हम ऑल सिटीजन्स ऑफ इंडियंस, यानी कि सभी इंडियंस को हम प्रायोरिटी नहीं दे रहे हैं, हम अपने क्षेत्र के लोगों को प्रायोरिटी दे रहे हैं, उन्हें ही बेस्ट समझते हैं। उसी तरह की फीलिंग जब हमारे मन में आ जाती है तो ये सारी जो सिम्टम्स हैं, all the symptoms of the regionalism, ये सभी जो हैं क्षेत्रवाद कहे जाएँगे। तो इस तरह से यहाँ हमने देखा कि जो क्षेत्रवाद है किस तरह से अलग-अलग शब्दों में इसे यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि क्षेत्रवाद की जो समस्या है वो हमारे सामने एक गंभीर समस्या के रूप में है। एक भौगोलिक क्षेत्र के यानी एक ज्योग्राफिकल फील्ड के साधनों का विकास जो वहाँ पे डेवलपमेंट हुआ है वो इस तरह से किया जाए कि वहाँ के लोगों में सामूहिक क्षेत्रीय लक्षण और उसके आदर्शों का विकास हो जाए तो उसे क्षेत्रवाद ही कहेंगे। यानी कि ज्योग्राफिकल बेस पे भौगोलिक क्षेत्र में इस तरह से डेवलपमेंट किया गया कि वहाँ पे लोगों में अपने ही समूह के बारे में अच्छे विचार कि भाई ये हमारी कास्ट का है, ये हमारे धर्म का है, ये हमारे क्षेत्र का है, बस इसी ही हम इसका ही फेवर लेंगे, इसके बारे में ही सोचेंगे। तो ये भी क्या होता है, ये भी रीजनलिज्म के ही सिम्टम होते हैं। और उन्होंने कहा है कि क्षेत्रीयता में एक सांस्कृतिक सभ्यता, यानी कि जो रीजनलिज्म है उसमें एक कल्चरल, उसका जो एक हिस्ट्री होती है और एक उसमें कल्चरल इंटीग्रेशन होती है, उसके बाद भी वहाँ पे किन्हीं कारणों से, किस, किसी के व्यक्तिगत कारणों से या सामूहिक कारणों से रीजनलिज्म की भावना देखने को मिल जाती है। एक क्षेत्र में एक ही जैसी संस्कृति पाई जाती है, यानी कि किसी एक रीजन में एक जैसी संस्कृति पाई जाती है, उनका एक ही सांस्कृतिक, उनकी जो हिस्ट्री होती है, कल्चरल हिस्ट्री होती है, वो भी सेम होती है, और वहाँ के जो सिटीजन्स हैं उनकी जो लैंग्वेज फीलिंग है वो भी सेम होती है, उनके रिचुअल्स, उनके व्यूज़ भी सेम ही होते हैं, और उनमें आप कहेंगे कि सभी इस, जो ये बेसिस हैं उनमें इक्वालिटीज़ पाई जाती हैं। क्षेत्रीय संस्कृति राष्ट्रीय संस्कृति के ऊपर नहीं हो सकती, यानी कि कितनी भी हम यहाँ पे फेवर ले लें, कितने भी बायसेस कर लें, लेकिन हम एट the last यही कहेंगे कि किसी भी प्रकार का कोई भी कल्चर है, कोई भी रिचुअल है, हम हम उससे अपने राष्ट्र से ऊपर, नेशन से ऊपर नहीं रख सकते। हम सबके लिए पहले अपना नेशनल बेनिफिट, राष्ट्रीय हित ही हमारा होना चाहिए। हमें राष्ट्र के बारे में सोचना चाहिए, ना कि क्षेत्र के बारे में। जब तक हम अपने क्षेत्र के बारे में सोचते रहेंगे हमारा प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो सकता, क्योंकि तब तक हमारा जो है बंटवारा हुआ रहेगा, ये डिवाइडेशन हुआ रहेगा। तो प्रॉपर वे में डेवलपमेंट के लिए हमें एक नेशन के डेवलपमेंट के लिए सोचना होगा, राष्ट्र के विकास के लिए सोचना होगा। अपने राष्ट्र को अगर हमें प्रायोरिटी में आगे बढ़ाना है तो हमें अपनी एक यूनिटी फीलिंग लानी होगी। अगर इस तरह की भावनाएँ, इस तरह के विचार हमारे मन में आ जाएँ और सभी जो भी सिटीजन्स ऑफ द इंडिया हैं, भारत के जितने भी नागरिक हैं, चाहे वो यूपी में रह रहे हैं, चाहे वो तमिलनाडु में है, चाहे वो केरला में है, चाहे कश्मीर में है, महाराष्ट्र में है, उनके अंदर एक फीलिंग कि we all of are Indians, हम सभी भारतीय हैं और हम अगर हम अपने क्षेत्र का विकास चाहते हैं तो हमें सबसे पहले अपने देश का विकास चाहना होगा, तब हमारे नेशनल इंटीग्रेशन को, राष्ट्रीय एकीकरण को इम्प्रूव किया जा सकता है। अब आगे हम इसमें जो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रीजनलिज्म, क्षेत्रवाद की विशेषताओं के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तब तक आप अपनी जो भी स्टडी मटेरियल है, जो भी है, उसके थ्रू आप अपनी स्टडी को आगे बढ़ाइए। Okay students, thank you, have a nice day.
भूमि करने चले गए दोनों।